Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं, जिसमें आज के दिन हम लोग देखने वाले आज क्या पढ़ाई करेंगे दोस्तों। आज नौवीं का पढ़ाई करेंगे, नाइन्थ स्टैंडर्ड का पढ़ाई करेंगे, वो भी हमारे हिस्ट्री सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर जो कि ऑलरेडी हमने शुरुआत किया था, जिसका नाम है Changing Life Part 1। तो दोस्तों ये जो चैप्टर था, जैसे आपको याद होगा अगर हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, तो आज तो हमारा इसका लेक्चर नंबर 2 है। वैसे लेक्चर नंबर 1 में अगर आपको याद होगा तो हमने बताया था कि लाइफ चेंजिंग जो है ये एक बहुत ही जरूरी चीज है जो हुआ इतने सालों में। अब कैसे हुआ ये आपको पता है। तो जैसे कि एक स्टोरी आपको पता होगा, अगर आपको मैं थोड़ा सा फ्लैशबैक में लेके जाना चाहूँगा तो आपको एक स्टोरी पता होगा कि एक टाइम था हमारा बहुत पहले का, ठीक है ना, आज से 200 साल पहले, ठीक है। तो 200 साल पहले आप इमेजिन करो तो हमारा कम्युनिकेशन का जरिया क्या था। हमारे कम्युनिकेशन का जरिया था कि हम जो है यूजुअली एक दूसरे से मिलने जाते थे, बात करना होता होता, ठीक है, या तो फिर अगर पहले के ज़माने में आज 100 साल पहले, 50 साल पहले की बात करें तो चिट्ठी वगैरह चलता था। लेकिन आज के डेट में देखो कि चाहे इवन अमेरिका में बैठा हुआ इंसान है, हम लोग जो है उसको कॉल पे बात कर सकते हैं, उसको ईमेल भेज सकते हैं, उसको व्हाट्सएप कर सकते हैं, उसको लाइक बहुत सारे और सोशल मीडिया एप्लीकेशन है उसको हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो there are something जो चेंज हुआ है। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो लाइफस्टाइल जो पहले था वो आज के डेट में बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है। पहले के लोग सिर्फ और सिर्फ रूरल एरिया में रहते थे, आज के डेट में लोग अर्बनाइज्ड हो गए हैं, अर्बन एरिया यानी शहर में रहते हैं। आप पहले के ज़माने में लोग झोपड़पट्टी में रहते थे, आज के डेट में बड़े बड़े स्काई स्क्रैपर, मल्टीनेशनल बिल्डिंग्स, ठीक है ना, मल्टीनेशनल इंटरनेशनल कंपनीज उसमें काम करते हैं। तो फर्क साफ है दोस्तों। तो ये क्या हुआ, एक लाइफ जो है वो चेंज हुआ है। तो यही सब चीज़ हमने डिस्कस किया था पहले लेक्चर में, आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है, इसी को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देख लेना, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और साथ ही में बाकी सब्जेक्ट्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, science, maths, sport totally complete है, तो वो आप देखते रहो। जैसे हमारा ये सोशल स्टडीज़ भी कंप्लीट हो जाएगा तो आपके लिए रिविजन लेक्चर्स साइंस और मैथ्स के लिए भी आने लगेंगे, जैसे टेंथ के लिए आ रहे हैं। टेंथ के लिए क्यों आ रहे हैं अभी? क्योंकि टेंथ वाले लोग बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, आप लोग को टाइम है, आप लोग आराम से आपका एग्जाम दोगे तो बाकी लेक्चर्स पूरा कंप्लीट है, ठीक है ना। रिवीजन लास्ट में करते हैं ना, अभी टेंथ का क्यों रिवीजन करा रहे हैं? क्योंकि उनके एग्जाम नजदीक है, सर पे एग्जाम है, आप लोग का टाइम है, तो टेंशन मत लेना। आप लोग पहले अपना सिलेबस तो कंप्लीट करो, जो रेगुलर lecture videos है उसको तो देखो पहले, अच्छे से बनाया वो भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरा प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन किया है, पहले वो कंप्लीट कर लो। जैसे हमारा एसएसटी का बचा कुचा जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद सीधा सीधा हम साइंस और मैथ्स के वन शॉट रिवीजन वीडियोस चालू कर देंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है, सब आ जाएगा। तो पढ़ाई करते हैं, चलिए आ जाते हैं टॉपिक पे। तो क्या है आज का जो टॉपिक है वो क्या है? सबसे पहले जो बात करने वाले हैं वो हम लोग करने वाले हैं सोशल वेलफेयर के बारे में, ठीक है, सामाजिक कल्याण, ठीक है। तो सोशल वेलफेयर क्या है? पहले के जमाने में जो सोशल वाली चीज़ें होती थी, यानी सामाजिक काम जो होती थी वो एक अलग लेवल पे होती थी, ज़्यादातर लोग आंदोलन वगैरह में जुड़े होते थे, ये होता था सोशल काम। लेकिन आज के डेट में आप देखोगे जो मेन ऑब्जेक्टिव हो गया है, ठीक है ना, हमारा जो सोशल वेलफेयर करने का, जो ये सब करने का जो मेन ऑब्जेक्टिव हो गया है दोस्तों, कि ये जो है कहीं ना कहीं सामाजिक तौर पर कल्याण करने हेतु हो गया। जैसे कि बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन से आज जो गरीबों का ख्याल रखते हैं, आज उनको खाना खिलाते हैं। आपको पता है अभी कोविड का टाइम चल रहा है और एक टाइम ऐसा था एक साल डेढ़ साल पहले कि बहुत ही खतरनाक लॉकडाउन वाली सिचुएशंस थी। तो इवन बहुत सारे सामाजिक कल्याण के जो ऑर्गेनाइजेशंस थे वो सामने आए, उन्होंने राशन बांटे लोगों को फ्री में, खाना खिलाया, ठीक है, लोगों को रहने की जगह दी, जो लोग कहीं ना कहीं दूर दूर तक पैदल चल के जा रहे थे उनको हेल्प किया। तो कई सारे लोग सामने आए, कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस भी सामने आए। तो यही सब चीज़ें हैं सोशल वेलफेयर करने वाली चीज़ें, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स है इनका मेन ऑब्जेक्टिव या फिर मेन जो रहता है कि ये एक अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट करे एम्प्लॉयमेंट की, ठीक है ना। क्योंकि देखो क्या होता है कि हर चीज़ में एक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी छुपी हुई थी। अगर आप ध्यान से देखोगे, इवन जो हम लोग लोगों को चाय पिलाते हैं तो चाय पिलाना is nothing but a opportunity. आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, लोग चाय बेच बेच के करोड़पति बन गए आज के डेट में। मैं ऐसा आपको प्रेरित नहीं कर रहा हूँ कि आपको चाय बेचना है, पर मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि ऐसे कुछ अलग दिमाग वाले व्यक्ति थे जो चाय बेच बेच के भी करोड़पति, करोड़ का बिजनेस बना चुके हैं अपना। तो इस तरीके से इनोवेशन वाले आइडियाज़ लेके आओ। मैं हमेशा आपको एक चीज़ बोलता हूँ, एंटरप्रेन्योरशिप, बिजनेस माइंडेड, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि एक टाइम ऐसा आ जाएगा दोस्तों कि जॉब्स बहुत कम रहेंगे या फिर गिने चुने जॉब्स रहेंगे, लोग उसी, उसी में जाएंगे। लेकिन आपको जॉब लेने वाला नहीं बनना है, आपको जॉब देने वाला बनना है, तभी तो हमारा देश आगे बढ़ेगा। आपको एंटरप्रेन्योर स्किल्स के ऊपर, बिजनेस स्किल्स के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। तो ये मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं बोल गया, कोई बात नहीं दोस्तों, हमेशा मैं कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बोलता हूँ, तो ये समझ के लेना, क्योंकि देखो आप लोग भविष्य हो इस देश के। दो साल के बाद आप लगभग ट्वेल्थ में आ जाओगे, दो तीन साल के बाद फिर आपको करियर अपना चूज़ करना पड़ेगा, ग्रेजुएशन करना पड़ेगा। तो वही टाइम पर आपका दिमाग चलना चाहिए और आप एक स्ट्रैटेजी बिल्डअप करना चाहिए कि हम कोई बिजनेस खड़ा कर सकते हैं क्या, कोई ऐसा कुछ अलग चीज़ कर सकते हैं क्या, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं क्या समाज का। तो इस प्रकार की चीज़ें जो आपके अंदर आना चाहिए। तो हमारा जो इंडिया, जो इंडियन सोसाइटी है, इंडियन कल्चर के हिसाब से अगर बात करें, इंडिया का इकोनॉमी की अगर बात करें, तो काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा ढीला है कंपेरेटिवली अदर वेस्टर्न कंट्रीज से। जो बाकी के वेस्टर्न कंट्रीज है, यूएसए है, चाइना है, ठीक है ना, इवन बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है, उनका इकोनॉमी और इंडियन और उनका जो सोसाइटी लेवल है वो हमारे का, से काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा बेटर है, परफॉर्मिंग भी अच्छा है। तो इस इस चीज़ के लिए हमें अपने कंट्री के ऊपर, हमारे कंट्री की इकोनॉमी के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर, इन सोशल कॉजेज़ के ऊपर, इन वेलफेयर के ऊपर ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं जो विमेंस के ऊपर जो प्रॉब्लम है, विमेंस के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, चिल्ड्रंस के रिलेटेड प्रॉब्लम है, एजुकेशन के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, इवन एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, तो उसको कैसे ओवरकम किया जाए, ये सब जो है वो सोशल वेलफेयर द्वारा किया जाता है। कभी-कभी कास्ट सिस्टम में भी प्रॉब्लम आता है, जैसे कि आप जानते हैं कि there are so many caste, ठीक है ना, तो उसको इंप्रूव किया जाए, किस प्रकार उनको सुविधाएं दी जाए, बेनिफिट्स उनको प्रोवाइड किया जाए, तो ये सब चीज़ें जो इसमें इंक्लूड किया जाता है। इवन जो ट्राइब्स होते हैं, ठीक है ना, कास्ट में भी आपको पता है ट्राइब्स होते हैं, तो उनको बेनिफिट पहुंचाया जाए, उनको रिजर्व दिया जाए, ठीक है ना, ताकि वो लोग भी आगे बढ़ सके। जो जो पहले के ज़माने में लोग आगे नहीं बढ़ पाते थे क्योंकि उनको दबा दिया जाता था, आज के डेट में वो आगे बढ़ सकें बिकॉज उनको एक प्रॉपर तरीके से सीट जो है मिल रही है, ठीक है, ताकि ये सब चीज़ें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है, तब जाके ये चीज़ पॉसिबल हो रहा है। इवन कास्ट और ट्राइब्स के अलावा बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो उनको दी जा रही है, हाँ ठीक है ना, बहुत सारे माइनॉरिटीज़ हैं हमारे देश में अलग अलग प्रकार के, ठीक है ना, चाहे वो अलग अलग प्रकार के जितने जितने भी माइनॉरिटीज़ है, हिंदू धर्म एक मेजोरिटी वाला धर्म है हमारे इंडिया में, रिलीजन के हिसाब से बात करें, लेकिन there are so many minorities, ठीक है ना। मुस्लिम माइनॉरिटी है, सिख माइनॉरिटी है, जैन माइनॉरिटी है, बुद्धिज़्म जो है वो माइनॉरिटी है, ठीक है ना, ऐसे कई सारे माइनॉरिटीज़ है। तो ये सब चीज़ को भी एक तरीके से प्रॉपर तरीके से मैनेजमेंट किया जाए और उसको एनहांस किया जाए, ये भी सोशल वेलफेयर के अंदर आ जाता है, ठीक है। और जैसे कि आप जानते हो कि इसीलिए हमारे एक डिपार्टमेंट भी आप देखोगे तो हर एक का एक मिनिस्ट्री होता है, वैसे ही सोशल वेलफेयर का भी एक मिनिस्ट्री है जिसको नॉर्मली फोर्टीन जून 1964 को यहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया था, ठीक है ना, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर। यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा आपको एक मिनिस्ट्री अलग से, ताकि ये सब चीज़ का जिम्मेदारी वो ले सके। तो मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर, सामाजिक कल्याण हेतु जो भी काम है इसको अपॉइंट किया गया था। और इसका जो डेट था जो एस्टैब्लिशमेंट का फोर्टीन जून 1964 था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, फोर्टीन जून 1964, ठीक है। तो ये इतने तारीख को फोर्टीन जून 1964 को मिनिस्ट्री ऑफ सोशल वेलफेयर को यहाँ पे लाया गया था, जिसमें नॉर्मली क्या होता था कि बहुत सारे अलग अलग टाइप के प्रोग्राम्स करवाए जाते थे ताकि लोगों को जागरूकता फैलाया जा सके रिगार्डिंग सो मेनी थिंग्स। जैसे कि लोगों को न्यूट्रिशन के बारे में नहीं पता था कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। जैसे कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमको पता नहीं होता है। न्यूट्रिशन किससे मिलता है, जैसे बचपन में बच्चों को अगर सही अमाउंट में प्रोटीन नहीं मिला, ठीक है, जो प्रोटीन होता है वो नहीं मिला तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। आपको पता है बहुत सारी बीमारी थी जिसको बोलते हैं माल न्यूट्रिशन, इसको एक प्रॉपर हिंदी हिंदी में नाम बोलते हैं, हिंदी में एक नाम दिया जाता है माल न्यूट्रिशन को, कुपोषण। तो बहुत सारे एक टाइम ऐसा था हमारे देश में कुपोषित बच्चे बहुत थे, बचपन में ही उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाता था, इतने पतले पतले होते थे और ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस साल जी पाते थे, मर जाते थे। क्यों? क्योंकि उनको प्रॉपर तरीके से प्रोटीन जो उनको चाहिए वो नहीं मिल पाता था, ठीक है ना। माल न्यूट्रिशन, क्वाशियोरकर, मैरास्मस, इस प्रकार की कई सारी बीमारियां हमारे देश के बच्चों को होती थी पहले पहले। लेकिन आज के डेट में देखो लोगों को जागरूकता फैलाई गई है न्यूट्रिशन के बारे में, प्रोटीन के बारे में, तब जाके उनको नॉलेज आया। तो ये सब चीज़ करना उनके हाथ में। साथ ही में सोशल सिक्योरिटी, कैसे हम लोग समाज में सिक्योरिटी लाएं, ठीक है ना, सोसाइटी हो गया, उसकी सिक्योरिटी की बात हो गई, तो कैसे ये सब चीज़ को मेंटेन किया जाए इसके बारे में भी ध्यान दिया जाने लगा, अवेयरनेस क्रिएट होने लगा। सोशल प्रोटेक्शन, अलग अलग जो चीज़ें होती हैं सोशल में, सामाजिक तौर पे इसको प्रोटेक्ट करना कैसे है, तो सोशल प्रोटेक्शन आ गया, चाहे वो विमेंस की बात हो चाहे वो चिल्ड्रन की बात हो, हर चीज़ में यहाँ पे जो है इसको इम्प्लीमेंट किया जाने लगा चिल्ड्रंस के भी। और एक टाइम था जो विमेंस के ऊपर अत्याचार होते थे, विमेंस को उस तरीके से नहीं देखा जाता था, विमेंस को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, वोट करने का अधिकार, ये सब नहीं मिलता था, तो वो सब चीज़ को भी यहाँ पे एनहांस किया गया सोशल वेलफेयर में। एंड साथ ही में यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो थे वो स्टेट लेवल पे काम करते थे और ये सब मिल के यहाँ पे हमारा सोशल वेलफेयर करते थे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे कैसे हमारी जो लाइफ है जो पहले थी वो आज के डेट में चेंज होती जा रही है। जो पहले बच्चों को इतने शिक्षा नहीं मिलती थी, बच्चों को उतना नॉलेज नहीं दिया जाता था, बच्चों को प्रोटीन की कमी हो जाती थी, खाने की कमी, न्यूट्रिशन की कमी हो जाती थी, आज देखो ऐसा कोई केस सुनने में नहीं आता है। बहुत रेयरली सुनने में आता है कि कोई गरीबी की वजह से हो सकता है, लेकिन नॉलेज की कमी की वजह से नहीं होता है। तो अवेयरनेस बहुत ज़्यादा क्रिएट हो गया है और यही है हमारा सोशल वेलफेयर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार हमारी लाइफ जो है वो धीरे धीरे चेंज हो रही है। और एक और बहुत ही अच्छा टॉपिक है जिसका नाम है S C N S T.
ठीक है, S C and S T क्या है यहाँ पे सुनो। अब देखो, एस सी का मतलब होता है शेड्यूल कास्ट, ये आपको पता होगा कि देयर आर सम ट्राइब्स, ठीक है, देयर आर सम कास्ट जिसको रिजर्वेशन प्रोवाइड की जाती है। तो एक होता है शेड्यूल कास्ट जिसको एससी बोला जाता है, और दूसरा होता है दोस्तों शेड्यूल ट्राइब्स, ठीक है, शेड्यूल ट्राइब्स जिसको एसटी बोला जाता है। तो इसके अलावा भी कई सारे ऐसे हैं, लेकिन यहाँ पे दोनों को कंसीडर किया जाए तो इनके लिए स्पेशली रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाता है। What do mean by reservation, यानी कि इनकी जो सीट होती है किसी भी फील्ड में वो फिक्स होती है, यानी कि कहीं ना कहीं कुछ परसेंटेज जो है इनके लिए रिजर्व रखा जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे कि समझ लो कि उनको जॉब करना है, ठीक है ना, समझ लो उनको जॉब करना है, तो समझ लो जॉब के लिए समझ लो सौ बच्चे हैं, ठीक है, जॉब के लिए कितने बच्चे हैं दोस्तों, कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं, हंड्रेड स्टूडेंट्स आ रहे हैं जॉब पाने के लिए। लेकिन अब हंड्रेड में से हो सकता है कि सब अलग अलग जाति के लोग आ जाए, अलग अलग धर्म के लोग आ जाए, तो यहाँ पे क्या कर दिया जाएगा कि सम परसेंटेज, कुछ हिस्सा जो है इन जो S C and S T के जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए फिक्स कर दिया जाएगा, ताकि बाकी के जो दूसरे कास्ट के या फिर दूसरे जो इसके लोग हैं उनको वो सीट ना मिले, ठीक है ना, ताकि इनको एक फिक्स मिल जाए, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो इन बेचारों को कोई पूछेगा नहीं। तो ये सब चीज़ के लिए यहाँ पे कुछ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया। और एक सेंसस हुआ था, आप जानते होंगे कि 1971 के सेंसस के आधार पे मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, 1971 सेंसस हुआ था। सेंसस मतलब क्या होता है दोस्तों, बताया आपको? सेंसस का मतलब होता है जनगणना। जनगणना मतलब counting of the people in the country. जैसे आज के रेट में आप बोलते हैं ना 150 करोड़ लोग हैं, 150 तो नहीं है, 135 करोड़ पॉपुलेशन, 140 करोड़ पॉपुलेशन है, ठीक है ना। तो ये क्यों बोलते हैं, क्योंकि हर 10 साल पे काउंटिंग होता है। तो 1971 में एक सेंसस हुआ था जिसमें पता लगा ये गया था कि 22% ऑफ पीपल जो हैं, 22% जो देश के जो लोग हैं वो इन ही एससी और एसटी से बिलोंग करते हैं। 22% जो लोग हैं वो एससी है या फिर एसटी है। तो कहीं ना कहीं ह्यूज पॉपुलेशन है। अगर आप नॉर्मली 100 करोड़ में से बात करें तो 22 करोड़ लोग, 100, एक इमेजिन कंसिडर करो कि समझ लो 100 करोड़ लोग हैं, तो 100 करोड़ लोग में से 22 करोड़ लोग ऐसे होंगे जो एससी और एसटी से बिलोंग करते होंगे, यानी कि उनको कितना ज़्यादा रिजर्वेशन मिल रहा है। तो ये एक अच्छी बात है, कहीं ना कहीं जो उनको बेचारे लोग को सुविधा नहीं मिलती थी आज के रेट में उनको वो मिल रही है। ये हमको अच्छी बात समझनी चाहिए, चाहे हम एससी से ही बिलोंग करते हो, चाहे हम ओपन से बिलोंग करते हो, चाहे हम ओबीसी से बिलोंग करते हो, तो हमें ये एक प्राउड मोमेंट आना चाहिए कि हमारे जो बाबा साहेब अंबेडकर जी थे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन जो लिखा, उनके जो कलीग्स ने मिलकर सब साथ में मेहनत करके जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया, आज शायद उन्हीं के बदौलत कि आज हम सब साथ में बैठ के खाना खा सकते हैं, आज सब साथ में बैठ के पानी पी सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, जॉब कर सकते हैं, और कोई भी भेदभाव इसमें नहीं होता है। कोई भी ऐसा सोच के ये नहीं करता है कि हाँ ये तो एससी वाला है, अरे ये तो ओपन वाला है, ऐसा कोई भेदभाव नहीं करता है, सब इक्वालिटी के सामना करते हैं, और ये पॉसिबल हुआ बिकॉज ऑफ हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, प्राउड होना चाहिए इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो अब ये जो लॉज बनाए गए अकॉर्डिंग टू 1970 सेंसस की 22% जो है एस सी एस टी है, लेकिन इसमें बहुत सारे लॉज बनाए गए, कुछ नियम बनाए गए कि इनको क्या मिला जाए, मिलेगा, एडुकेशनल स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग को एडुकेशन मिलने का हक नहीं होता था, तो एडुकेशनल स्कॉलरशिप उनको दिया जाने लगा। जो भी एस सी और एस टी से बिलोंग करेंगे तो इनको एजुकेशनल स्कॉलरशिप की, तो उनको सीट मिल जाएगा तो वो पढ़ाई कर सकते हैं। उनको पार्लियामेंट में जगह मिल सकती है, यानी कि अगर वो होता है ना विधानसभा में आना चाहते हैं तो क्या, तो उनके लिए भी सीट रिजर्व होती है, आपको पता होगा कास्ट के अनुसार भी, तो पार्लियामेंट में हो गया। एंड ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक गवर्नमेंट सर्विस, गवर्नमेंट जॉब की बात करें तो उसमें भी उनको एक तरीके से बेनिफिट मिल जाता है। तो ये था एस सी और एस टी के बारे में, क्लियर है। तो ये भी एक लाइफ चेंज हुआ ना, जो पहले ट्राइबल लोगों को कोई पूछता नहीं था, बेचारे लोग बहुत स्ट्रगल करते थे, लेकिन आज के डेट में देखो उनको हक है वो चीज़ का, आज वो हक मांग के लेते हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं, और वो सब चीज़ उनको बेनिफिट कर रहा है। और इसी प्रकार लोगों की जो लाइफ है वो चेंज हुई। देखो पहले कुछ और थी, आज चेंज हो रही है, तो ये लाइफ चेंजिंग चीज़ें हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं, जो कि अगला टॉपिक एंड आज का लास्ट टॉपिक जो होगा वो होगा पब्लिक हेल्थ, कि किस प्रकार जो पब्लिक थे उसका हेल्थ भी किस प्रकार लाइफ चेंज किया है। क्योंकि एक टाइम था लोग जो पब्लिक होते थे उसमें बहुत सारी बीमारियां होती थी, वो अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान नहीं दे पाते थे। जैसे मैंने एक चीज़ यहाँ पे बताया था कि उनको पता ही नहीं होता था कि न्यूट्रिशन में लेना क्या है, लोग कुछ भी खा लेते थे, उनको पता ही नहीं है। जैसे आज हमें एक बैलेंस डाइट का नाम का चीज़ पता है, जैसे हम पढ़े लिखे हैं, अगर कोई नौवीं दसवीं भी पढ़ लेता है तो उसको एक चीज़ पता है, एक वर्ड पता है, बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट क्या होता है, जिसमें आपका थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट्स भी होना चाहिए, थोड़ा प्रोटीन भी होना चाहिए, थोड़ा फैट भी होना चाहिए। यानी हमें चावल भी खाना है, थोड़ा रोटी भी खाना है, थोड़ा सब्जी भी खाना है, थोड़ा दाल भी पीना है, ताकि इससे हम लोग को अलग अलग चीज़ें मिले, विटामिन भी चाहिए, मिनरल्स भी चाहिए, पानी भी पीना है। तो कहीं ना कहीं हमें एक चीज़ पता है कि हमको एक बैलेंस करके चलना है, तभी हमारा जो हेल्थ है वो अच्छा रहेगा। लेकिन पहले के अर्लियर लोगों को पता नहीं होता था ये सब चीज़ें, और इसीलिए शायद पब्लिक जो हेल्थ था एक टाइम पे हमारे इंडिया का काफ़ी ज़्यादा खराब था, ठीक है। तो ये सब चीज़ को इंप्रूव किया गया, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला कि जो ministry of health and social welfare department है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया, कहाँ बताया था, ये देखो ministry of social welfare department, तो उसमें हेल्थ भी आ जाता है। तो ministry of health and social welfare जो डिपार्टमेंट है, जो मिनिस्ट्री है, तो उन्होंने बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को हेल्प किया है, उनको कुछ रूल्स लागू किए हैं कि आप लोग को ये सब चीज़ का फॉलो करना है, ताकि जो लोग हैं वो अपने हेल्थ के ऊपर फोकस कर पाए। और उन्होंने ये हेल्थ को प्राइमरी का दर्जा दिया, यानी कि सबसे इनिशियली आपको अपने हेल्थ के बारे में सोचना है, प्राइमरी हेल्थ जो बेसिक हेल्थ होता है उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। तो ऐसे कई सारे जो लोग होते थे, खासकर अर्बन के लोग तो चलो समझ जाते हैं, लेकिन खासकर रूरल एरिया जो होता है, गांव के एरिया हो गए, इनको पता नहीं होता है। तो रूरल एरिया में जाके एक्सप्लेन करना, ट्राइबल्स जो लोग होते हैं ट्राइब्स में जाके, ट्राइबल एरिया में जाके ये सब चीज़ बताना, तो कहीं ना कहीं एक अवेयरनेस क्रिएट करने का सोचा था। और ये सब चीज़ को इंक्लूड किया था हमारे सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान में। आपको पता है कि हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है हिस्ट्री में पहले कि बहुत सारे फाइव ईयर प्लान थे, ठीक है ना, five year plan, next five, first, ऐसे ऐसे करते करते नाइन फाइव ईयर प्लान थे। तो जो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान था, यहाँ पे मैं लिखता हूं, जो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान था इसमें इंक्लूड किया गया था किसको, कि यार हेल्थ को प्राइमरी तौर पे देखना चाहिए, रूरल एरिया, ट्राइबल एरिया, ये सबको अवेयरनेस क्रिएट करना, ये इसमें लागू किया गया। और बहुत ज़्यादा एफर्ट्स भी लगाए गए ताकि यार ये सब चीज़ों को एनहांस किया जा सके। लोगों को पता नहीं होता था ये सब चीज़, तो काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगाए जाने लगा ताकि लोग को समझ में आ जाए, लोग अपनी हेल्थ को मेंटेन करना शुरू कर दें अच्छे कॉज के लिए। और साथ ही में जो मेडिसिन होते थे उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाने लगा। जैसे कि आपको पता है कि एलोपैथी तो चलता है, आज भी चलता है। एलोपैथी मतलब होता है दोस्तों जो विदेशी दवाएं होती हैं, जो हम लोग खाते हैं ना मेडिसिन, सर दुखा तो ये खा लिया, ठीक है ना, तो जो भी हम लोग मेडिसिन खाते हैं वो एक नॉर्मल एलोपैथी दवा होता है। लेकिन इसके अलावा हमारे इंडिया में बहुत सारे मेडिसिन है, जैसे आपको पता है यूनानी मेडिसिन, यूनानी होता है, होम्योपैथी होता है, आयुर्वेदिक होता है, ठीक है, ऐसे कई सारे मेडिसिन है, ठीक है, नेचुरोपैथी होता है, नेचुरोपैथी, होम्योपैथी, इस प्रकार के कई सारे चीजें जो है उसको भी दर्जा मिलने लगा। और लोग, और साथ ही में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट था, health and health care department जो था, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, इसको अप्रूवल देने लगे ताकि इसका यूज किया जाने लगा। मेडिकल फील्ड में कई सारे इंप्रूवमेंट्स होने लगे, प्रोग्रेस होने लगे, लोग इसमें शामिल होने लगे और हेल्थ मतलब बोलते हैं ना हेल्थ रिलेटेड कई सारी चीजें जो है वो इंप्रूव होने लगे। और 1962 के बाद यहाँ पे सबसे पहली बार ओपन हार्ट सर्जरी किया गया था अंडर द लीडरशिप ऑफ, कौन थे वहां पे, डॉक्टर एन गोपीनाथन, गोपीनाथ, ठीक है, देखो यहाँ पे डॉक्टर एन गोपीनाथ, इन्होंने पहला ओपन हार्ट सर्जरी किया हमारे देश का। सोचो पहला ओपन हार्ट सर्जरी, यानी सोचो हार्ट का सर्जरी भी हो सकता है, ऐसा पहली बार हुआ था। आज के डेट में कितना कॉमन हो गया है, लोग हार्ट ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, हार्ट सर्जरी की तो दूर की बात है, ब्रेन ट्रांसप्लांट हो सकता है, ब्रेन सर्जरी होता है, कई सारी चीज़ें होती हैं आज के डेट में, क्योंकि हमने पढ़ा है, हमने देखा है। लेकिन सोचो उस टाइम पे ऐसा कुछ होता नहीं था, तो पहली बार ओपन हार्ट सर्जरी जो हुआ था वो भी कब हुआ था, 1962 की बात है, कितनी पुरानी बात है दोस्तों। उन्नीस सौ बासठ में पहली बार जब किसी का हार्ट सर्जरी हुआ रहेगा तो ये बहुत बड़ी बात होगी पूरे देश के अंदर। तो यहाँ पे क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज जो कि तमिलनाडु वेल्लोर में आता है, ये आप लोग ध्यान में रख लेना, वेल्लोर करके तमिलनाडु में जगह है, वहां पे इस चीज़ को किया गया था। और यहाँ पे इससे एक चीज़ क्लियर हो गया था कि ऐसे बड़े-बड़े ऑपरेशंस के लिए, ऐसे बड़े-बड़े सर्जरी के लिए no need to go to the western countries, कोई हमें विदेश जाने की जरूरत नहीं है, अब हमारे देश में भी इस प्रकार का इलाज हो सकता है। तो ये एक बहुत ही अच्छी खबर थी, हमारा देश कितना आगे बढ़ रहा है इससे ये पता चल रहा था। सोचो 1962 ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ये लगभग 40 45 50 साल पुरानी बात है, ठीक है ना, 50 साल पुरानी बात है, यानी 50 साल पहले ही हमारा देश कितना पीछे था। आज के डेट में देखो बहुत आगे बढ़ गया है। तो 50 साल में ही बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई। एक टाइम पे कि पहली बार हमारे देश में 50 साल पहले ओपन हार्ट सर्जरी हुआ था और आज पता नहीं कितनी बार हो चुका होगा। ये एक प्लस पॉइंट है। तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं थी, हमारे देश में ही अब इलाज हो सकता था, लोगों को पता चलने लगा, हेल्थ इंप्रूव होने लगी और साथ ही में बहुत सारे जैसे कि एक इन्वेंशन होने लगा, जयपुर, जयपुर फुट सेंटर, ठीक है, जयपुर, जयपुर फुट। तो आपको पता होगा कि जब लोगों की एक्सीडेंट हो जाती है या फिर कुछ प्रॉब्लम डिसेबिलिटी की वजह से उनके पैर चले जाते हैं, हाथ चले जाते हैं, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो होती थी, तो बेचारे लोग को क्या करना पड़ता था, उसी अ, बोलते हैं ना डिसेबिलिटी के साथ उनको लाइफ जीनी पड़ती है। अब जैसे कि किसी का पैर कट गया, समझ लो कुछ इंसिडेंट हो गया, एक्सीडेंट हो गया, पैर चला गया, तो वो बेचारे लोग को एक पैर, बिना एक पैर के ही जीना पड़ता था। लेकिन आज के डेट में वो पॉसिबल है, जयपुर फुट सेंटर की वजह से पॉसिबल है कि हम जो है आर्टिफिशियल लेग्स, आर्टिफिशियल आर्म्स जो है वो लगा सकते हैं, ठीक है ना, आपको पता ही है आर्टिफिशियल लेग्स लगा सकते हैं, आपने देखा होगा। और वो लेग्स की एक खास बात यह होती है कि यार हम उसको कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमें भागना है, मतलब हाँ एकदम एफिशिएंसी के साथ नहीं, लेकिन फिर भी हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो ऑलमोस्ट पहले जैसी हो जाती है। अब जैसे कि समझ लो किसी का पैर कटा हुआ है तो उसने ऑपरेशन करवा लिया and because of the Jaipur foot centre artificial legs लगवा दिया, तो उसने वो लेग्स के थ्रू वो बैठ सकता है, वो चल सकता है, वो वॉक कर सकता है, वो साइकिलिंग कर सकता है, वो रनिंग कर सकता है, वो पैर ऐसा मांडी डाल के बैठ सकता है, वो हर एक काम कर सकता है, यानी कि एक कहीं ना कहीं उसकी लाइफ जो है वापस से आ जाएगी। तो जो पहले होता था कि लोग अपने डिसेबिलिटी के साथ पूरी जिंदगी काट लेते थे दुख में, लेकिन आज वो चीज़ पॉसिबल हो गया है because of the Jaipur foot centre. Artificial legs लगा सकते हैं, आर्टिफिशियल लिम्स लगा सकते हैं, हाथ लगा सकते हैं, कान नाक कुछ भी लगा सकते हैं। ये सब चीज़ पॉसिबल हो पाया है आज के डेट में। टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा आगे बढ़ गई है और यही चीज़ दर्शाता है दोस्तों कि हमारी लाइफ कितनी ज़्यादा चेंज हो रही है, ये चीज़ पता चलता है। सोचो, इमेजिन करो कि आज से हम 50 साल पहले वाले ज़िंदगी अगर जी रहे होते तो आज कितने डिफिकल्ट सिचुएशन में होते। तो इसका मतलब यह है कि हमारे पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स और उनके पेरेंट्स कितनी दुखदायक ज़िंदगी, कितने स्ट्रगल वाली ज़िंदगी जिए होंगे। आज के डेट में हमारे पास सब कुछ है, मोबाइल फ़ोन लगाते हैं, गेम खेलते हैं, बहुत मज़ा आ जाता है, लेकिन हम कभी ये नहीं सोचते कि यार हमारे पूर्वज कैसे रहते होंगे। ये चीज़ भी सोचना चाहिए और उस चीज़ की इसीलिए कदर भी करनी चाहिए। जो आज के डेट में हमारी लाइफ मिली है, बहुत ही अच्छी लाइफ जी रहे हैं हम लोग दोस्तों। चेंजिंग लाइफ, इसीलिए हमको ये चैप्टर पढ़ाया जा रहा है बहुत अच्छी तरीके से। क्लियर है? ठीक है। तो ऐसे कई सारी चीज़ें हैं जो धीरे धीरे चेंज होती गई, लाइफ लोगों की चेंज होती गई, चाहे वो मेडिकल फील्ड हो, आर्टिफिशियल लेग्स के थ्रू, लिम्स के थ्रू, चाहे वो अगर इंसान चाहे नकली पैर लगा के भी वो क्या कर सकता है, पूरे पहाड़ को चढ़ सकता है। ऐसा हुआ भी, आपको पता है माउंट एवरेस्ट लोग चढ़ जाते हैं <laughs> आर्टिफिशियल लिम्स के साथ, आर्टिफिशियल लेग्स के साथ। ठीक है, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा बहुत ही अच्छी तरीके से। अब ऐसे बहुत सारे साइंटिफिक चीज़ें हैं जो है वो हुई, जैसे एक टाइम होता था कि किडनी का ट्रांसप्लांटेशन नहीं हो पाता था, आज के डेट में किडनी का ट्रांसप्लांट हो पा रहा है। ठीक है, बच्चे पैदा नहीं होते थे तो कोई ऑप्शन नहीं था, पूरी ज़िंदगी भर उनको बिना बच्चे के रहना पड़ता था। आज टेस्ट ट्यूब बेबी है, इनवाइट्रो फर्टिलाइजेशन है, there are so many techniques आ गए हैं, वो सब चीज़ भी पढ़ेंगे, मज़ेदार चीज़ें दोस्तों। तो बस आप लोग को इंतजार करना है हमारे अगले लेक्चर का, लेक्चर नंबर थ्री का। आज लेक्चर नंबर टू इसी के साथ समाप्त होता है। अगला लेक्चर, लेक्चर नंबर थ्री लेके आऊंगा, जिसमें ऐसी और भी बेहतरीन चीज़ें की बात करेंगे। बहुत मजा आएगा पढ़ने में दोस्तों। ये चैप्टर बहुत बेहतरीन है, हिस्ट्री वाला चैप्टर है, लेकिन कितना मजा आ रहा होगा आपको, ट्रस्ट में कितना सारा नॉलेज आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। ठीक है, तो दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूँ। बहुत सारी चीज़ें आज हमने डिस्कस की है, जैसे आपको दिख भी रहा होगा बोर्ड पर। तो अगर आप कुछ पढ़ना चाहते हो, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। तो मैं आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करूंगा। तो आप लोग प्लीज़ मुझे कॉमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। प्लीज़ अपने ऑनेस्ट रिव्यू दीजिएगा कॉमेंट करके, ठीक है। और अगर आपको सच में ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर दो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.